दोस्तों, आपकी सेवा में हम हमेशा ऐसे शेयर्स तलाशते रहते हैं जो कि नीचे सस्ते और वाजिब दाम पर मिल रहे हों, प्रमोटर की होल्डिंग अच्छी हो, साथ में मेजर ट्रिगर पेंडिंग हो। तो दोस्तों, एक ऐसी ही कंपनी लेकर आए हैं क्वेस कॉरपोरेशन। सबसे महत्वपूर्ण बात, इसमें कैनेडियन फंड की ओनरशिप है, वो इसके प्रमोटर हैं। फेयरफैक्स होल्डिंग नाम से एक ग्रुप है जो कि क्वेस कॉर्प का प्रमोटर है। मतलब एक बात तो पक्की हो गई कि कंपनी की क्वालिटी अच्छी होगी, इस बात की संभावना है। अब दोस्तों, आपका सवाल होगा कि ट्रिगर क्या है। तो दोस्तों, क्वेस कॉर्प वास्तव में एक समूह है, तीन चार धंधे ये करते हैं। तो उन सभी धंधों का जो वैल्यूएशन है वो अभी क्वेस कॉर्प के शेयर में छुपा हुआ है। किंतु अब ध्यान दीजिए, क्वेस कॉर्प अपने से दो कंपनियों को डिमर्ज कर रहा है। परिणाम स्वरूप यदि आपके पास क्वेस कॉर्प का एक शेयर आज की डेट में है तो दो शेयर्स, जी हाँ, दो शेयर्स आपको FREE, FREE में मिलेंगे। सरल शब्दों में कहा जाए तो अभी एक शेयर खरीदना है, बारह महीने के बाद आपके पोर्टफोलियो में तीन शेयर्स होंगे क्वेस कॉर्प करंट शेयर को मिलाकर। तो अब बड़ा सवाल यह है कि ये डिमर्जर जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है। दोस्तों, कारण सिर्फ यही है कि अलग-अलग बिजनेस जब बन जाएंगे तो वो अपने सेक्टर में, अपनी इंडस्ट्री में अच्छे से फोकस कर पाएंगे। और ये जो कंपनियां हैं, जैसे क्वेस कॉर्प वर्कफोर्स मैनेजमेंट को डील करेगी, पहली कंपनी जो क्वेस कॉर्प है वो वर्कफोर्स मैनेजमेंट करती रहेगी। दूसरी कंपनी जो डिमर्ज होगी डिजिटाइज्ड सॉल्यूशन, वो बिजनेस प्रोसेस मैनेजमेंट करेगी, एचआर आउटसोर्सिंग करेगी। श्रीमान ध्यान दीजिए, ये बिजनेस जो है वो अगले तीन से पांच सालों में तीन गुना होने की संभावना है। तो आपको न सिर्फ अलग से शेयर मिलेगा बल्कि वो धंधा बढ़ेगा, इस बात की संभावना भी प्रबल है। दूसरा एक शेयर जो आपको FREE में मिलेगा वो है ब्लू स्प्रिंग एंटरप्राइजेस, जो कि काम करेगी industrial services, facilities management, investment का। तो ये काम भी बहुत अच्छा है। तो ये जो तीन कंपनियां रहेंगी, Quess Corp, Digitized Solution and Blue Spring Enterprises, तीनों के शेयर्स जब मार्केट में ट्रेड होंगे तो उनका टोटल वैल्यूएशन वर्तमान में जो क्वेस कॉर्प के शेयर का दाम है उससे ज्यादा होगा। तो यदि किसी व्यक्ति का मध्यम से लंबी अवधि का नजरिया है तो वो क्वेस कॉर्प पर, टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड कंपनी पर नजर रख सकता है। अभी मार्केट मान्यवर ठंडा है, लेकिन सुधरेगा Business process management, workforce management का काम बढ़ना ही बढ़ना है। ये कंपनी न केवल घरेलू बल्कि इंटरनेशनल मार्केट को भी सर्व करती है। नौ देशों में इनका कारोबार है। साथ में कंपनी की डिविडेंड यील्ड भी बहुत अच्छी है, तो कुछ ना मिला तो कम से कम तीन चार परसेंट की डिविडेंड यील्ड तो मिलती रहेगी हर साल। महत्वपूर्ण बात यह है कि आप देखिए Quess Corp का चार्ट, आज से मान्यवर एक साल पहले इस कंपनी का शेयर हजार के ऊपर बिका करता था, लेकिन विदेशी निवेशकों की बिकवाली आई, शेयर आधे दाम पर मिल रहा है अभी भी। जी हाँ, अभी भी इस कंपनी के शेयर के दाम में उछाल की संभावनाएं प्रबल हैं। अभी चूंकि ये खबर आई है, लोग चढ़ चढ़ के खरीद रहे हैं, लेकिन जैसे ही माहौल ठंडा होगा, अगर इस कंपनी का शेयर 400 450 के आसपास मिल जाता है तो वो एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी हो सकती है। क्योंकि मेजर ट्रिगर पेंडिंग है 12 महीने के लिए, तो कंपनी के शेयर का दाम टूटेगा, 400 350 के नीचे जाएगा, उस बात की संभावना बेहद कम है। मतलब हर डिप पर बाइंग की जा सकती है, ऊपरी लेवल पर खरीदारी धीरे-धीरे आएगी डीमर्जर के पहले। तो दोस्तों अभी Quess Corp पर हम कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहे हैं क्योंकि थोड़ा सा गिरावट का इंतजार है, लेकिन चूंकि शेयर्स FREE में मिलने वाले हैं इसलिए इस कंपनी के शेयर पर हमारी नजर रहेगी। मौका लगते ही हम रिकमेंडेशन भी देंगे Quess Corp पर। तो यदि आपको इसी प्रकार की आम के आम गुठलियों के दाम वाली रिकमेंडेशंस चाहिए हमसे, हमारे साथ futures and options trading investment करना है, तो इसी वीडियो के नीचे ज्वाइन बटन पर अभी के अभी क्लिक कर दीजिए और हमारे चैनल की प्रो इन्वेस्टर मेंबरशिप ले लीजिएगा मान्यवर।